तुलसी विवाह की परंपरा जो सदियों से चली आ रही है, शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन मनाई जाती है। इसी दिन भगवान भी चार माह की निद्रा से जागते हैं और सभी शुभ कामों की शुरुआत हो जाती है। आज हम आपको बताएंगे तुलसी विवाह क्यों किया जाता है और कौन थी वृंदा। पुरातन काल में एक असुर था जिसका नाम था जलंधर, जो समुद्र से उत्पन्न हुआ था और भगवान शिव का अंश था जो उसे ज्ञात नहीं था। जलंधर को हराना किसी के लिए संभव नहीं था और उससे यमराज भी डरते थे। उसकी इस शक्ति का कारण थी उसकी पत्नी वृंदा, जो सदा उसकी सेवा किया करती थी। वृंदा के पतिव्रत धर्म के कारण सभी देवी देवता मिलकर भी जलंधर को हरा नहीं सकते थे। जलंधर को अपने शक्तिशाली होने का बहुत घमंड था, इसलिए वह देवताओं की पत्नियों को भी परेशान किया करता था। धीरे धीरे उसके उपद्रवों से देवतागण परेशान हो गए। तब देवताओं तथा असुरों में युद्ध प्रारंभ हो गया। वृंदा बचपन से ही विष्णु जी की परम भक्त थी। जब जलंधर युद्ध के लिए जाने लगा तो वृंदा ने कहा, स्वामी, जब तक आप युद्ध में रहेंगे मैं पूजा में बैठकर आपकी जीत के लिए अनुष्ठान करूंगी और आपके लौटने तक संकल्प नहीं तोड़ूंगी। वृंदा के व्रत के प्रभाव से जब देवता युद्ध में हारने लगे तो विष्णु जी के पास गए और उनसे सहायता मांगी। भगवान विष्णु ने कहा, वृंदा मेरी परम भक्त है, मैं उसके साथ छल कैसे कर सकता हूँ। देवता बोले, प्रभु, कोई दूसरा उपाय नहीं है, इसलिए अब आप ही हमारी मदद कर सकते हैं। तब भगवान विष्णु ने जलंधर का रूप लिया और वृंदा के सम्मुख चले गए। पति को समक्ष देखते ही वृंदा तुरंत पूजा से खड़ी हो गई और उसका संकल्प टूट गया। उधर युद्ध में देवताओं ने जलंधर को पराजित कर उसका सिर काट दिया और उसका सिर महल में आकर गिरा। पति का सिर कटा देखकर वृंदा ने भगवान विष्णु से पूछा कि आप कौन हैं जिसने मेरा सतीत्व भंग कर दिया। तब विष्णु जी अपने रूप में आ गए। उन्हें देखते ही वृंदा सब समझ गई और विष्णु जी को श्राप दिया कि आप अभी पत्थर में बदल जाएंगे। जिस तरह आपने छल किया और मुझे पति वियोग का कष्ट दिया, ठीक उसी प्रकार आपको भी पत्नी विरह का दुख सहना पड़ेगा। इतना कहते ही भगवान विष्णु पत्थर के हो गए। यह सब होता देख सभी देवी देवताओं में हाहाकार मच गया। माँ लक्ष्मी भी विलाप करने लगी और वृंदा से श्राप वापस लेने के लिए प्रार्थना की। तब वृंदा ने जगत कल्याण के लिए अपना श्राप वापस ले लिया और खुद जलंधर के साथ सती हो गई। उनकी राख से एक पौधा निकला जिसे भगवान विष्णु ने तुलसी का नाम दिया और बोले, मैं इस पत्थर के रूप में हमेशा शालिग्राम नाम से तुलसी जी के साथ रहूंगा और हमारी साथ ही पूजा होगी। तुलसी जी के बिना मैं कभी भोग स्वीकार नहीं करूंगा। तब से सभी तुलसी जी की पूजा करने लगे और तुलसी जी का विवाह शालिग्राम जी के साथ किया जाने लगा। माना जाता है कि वृंदा के श्राप के कारण ही विष्णु जी ने जब भगवान श्री राम के रूप में जन्म लिया तब उन्हें भी सीता वियोग का कष्ट सहना पड़ा।
आशा करती हूँ कि आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो चलते चलते हमारी वीडियो को लाइक करें, share करें और हाँ, हमारे चैनल Listen Storiyan को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।